Jaipur Yoga League championship को लेकर लोगों में उत्साह देखने को मिल रहा है। साल 2015 से योग के प्रति उत्साही लोगों की प्रतिभा और समर्पण का प्रमाण रही है। आयोजकों ने सभी तैयारियां पूरी कर ली है। उन्होंने बताया कि इस वर्ष का आठवां संस्करण बहुत बड़ा होने की उम्मीद है, जिसमें भारत भर से लगभग 600 प्रतिभागी योग समुदाय में विविधता और एकता का प्रदर्शन करेंगे। वहीं चैंपियनशिप में रोजाना करीब 5000 दर्शकों के आने की उम्मीद है, जिससे एक ऊर्जावान और जीवंत माहौल बनेगा।
गुलाबी नगरी की राजधानी अपने राजस्थान की पे पूरे प्रदेश के साथ साथ कई राज्यों से यहाँ पर विद्यार्थी आ रहे हैं। ये विद्यार्थी हैं जो योग के ऊपर प्रेम रखते हैं, योग अभ्यास करते हैं और विभिन्न पूज्य गुरुदेव योगाचार्य ढाकाराम जी के सानिध्य के अंदर ये कार्यक्रम यहाँ लगातार होता है। अभिनव जी जोशी जी मेरे साथ में खड़े हुए हैं, जयपुर योगा लीग के आप सचिव हैं और आप लोगों ने इतना बड़ा प्रोग्राम दिया है जो आठवीं ये जयपुर योगा लीग यहाँ पर होने वाली है और बच्चे यहाँ पर लगातार दो दिन रहेंगे और योग की विभिन्न पद्धतियों के अपने अपने प्रदर्शन करेंगे।
आठवीं जो योगा लीग होने जा रही है, जैसे कि आपको बताया पिछले 10 साल से निरंतर हो रहा है, जिसमें पूरे भारत से योग के लिए आते हैं। और आपको मालूम है कि योग को भारत सरकार ने भी स्पोर्ट्स माना है। स्पोर्ट्स के अंतर्गत ही हम योग आसन प्रतियोगिता करते हैं और ताकि बच्चों में मोटिवेशन मिले उसके लिए अच्छा सा प्राइज़, जिसके लिए अभिनव भाई ने आपको बता चुके हैं। ये बहुत ही अद्भुत कार्य है। और आप देखिए कि जयपुर के एसएमएस स्टेडियम में होना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, आप इस चीज़ को जानते हैं। तो मेरे को सभी से ये अनुरोध है कि आप इसमें मैक्सिमम आएँ, अपने पेरेंट्स, अपने बच्चों के साथ, अपने टीचर्स के साथ, वो भी इससे मोटिवेट हों और योग को जन जन तक फैलाने का वो कार्य करें। हमारा भी ये उद्देश्य है कि योग के माध्यम से, क्योंकि योग में ही वो ताकत है जिसे हम शरीर से, मन से और आत्मा से स्वस्थ रख सकते हैं। तो हमारा यही निवेदन है कि आप सब आके इस प्रोग्राम का लुत्फ़ उठाएं और अपने बच्चों को, अपने घर वालों को मोटिवेट करें।
विश्व योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। वहीं चैंपियनशिप के आयोजकों ने बताया कि इसका मुख्य लक्ष्य लोगों में योग के प्रति जागरूकता बढ़ाना है। उन्होंने बताया कि इस बार प्रतियोगिता में अनेक प्रकार की योग कलाएं देखने को मिलेगी। उन्होंने बताया कि हमारे साथ भागीदारी करना स्वास्थ्य, कल्याण और समुदाय को बढ़ावा देने का ये अनूठा अवसर प्रस्तुत करता है। आयोजकों के लिए साथ Janta Darbar News ने चर्चा की है। आइए हम सब मिलकर योग की भावना का जश्न मनाएं और उसे बढ़ावा दें।
एसएमएस इंडोर स्टेडियम में हम इस समय खड़े हैं। आपको बता दें कि राजधानी जयपुर के अंदर आठवीं जयपुर योगा लीग की शुरुआत कल से होने जा रही है। क्या कुछ इस योगा लीग में होगा, कितने लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, कहाँ कहाँ से इस योगा लीग में आएंगे, ये जानने के लिए हमारे साथ अभिनव जी मौजूद हैं, इनसे जानेंगे। सर, जयपुर के अंदर आठवीं योगा लीग होने जा रही है, किस प्रकार का आयोजन होगा?
हाँ जी सर। अ, सर ये आठवीं जयपुर योगा लीग है, हम निरंतर लीग को करवा रहे हैं और इसमें योग प्रतियोगिताएं होती हैं, जिसमें पारंपरिक योग प्रतियोगिताएं भी हैं, साथ में हम म्यूज़िकल इवेंट्स भी इसके अंदर होते हैं। और इसमें करीब करीब बारह राज्यों से प्रतिभागी आ रहे हैं, योग साधक आ रहे हैं, जो अपनी योग जो उनकी क्षमताएं हैं, जो उनके जो प्रैक्टिस है, साधना है, उसको यहाँ पे आके प्रदर्शित करेंगे, पारंपरिक रूप में भी और संगीत में जो प्रस्तुतियाँ होती हैं उसके अंदर भी। और करीब करीब साढ़े पाँच सौ छः सौ के आसपास इसमें अभी तक रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। ऑन स्पॉट कितने होते हैं वो आज मालूम चल पाएगा।
कितने दिन का ये पूरा आयोजन होगा?
ये दो दिन का है, चौबीस व पच्चीस अगस्त को S M S indoor stadium में आयोजित होगा।
तो ये जो योगा लीग होने जा रही है, इसमें किस तरीके के इस लीग के अंदर कॉम्पिटिशन्स होंगे, क्या प्राइज़ रखे गए हैं,
आ, इसके अंदर बेसिकली हम लोगों का जो मोटिव है वो करवाने का ये होता है कि हम जो बिगनर, जो नए योग साधक हैं, उनको भी हम उनकी हौसला अफजाई कर सकें, तो उसके लिए हमने बिगनर्स के लिए एक अलग कैटेगरी कर रखी है, एडवांस के लिए अलग कर रखी है और एक्सपर्ट्स के लिए अलग कर रखी है, और सब में एज ग्रुप भी अलग अलग हैं। यहाँ पे पाँच साल से बच्चों का स्टार्ट होता है, पाँच से दस साल का शुरुआती जो दौर है वो पाँच से दस साल का है, और अधिकतम पचास साल से ऊपर के प्रतिभागी भी इसमें भाग ले रहे हैं। और इसके अंदर वही पारंपरिक और संगीत में दोनों प्रस्तुतियाँ यहाँ पे वो अपना अपना साधना वो करेंगे। कैश प्राइज़ की बात करें तो हर एज ग्रुप के ऊपर अलग अलग मेडल्स के साथ, जैसे गोल्ड मेडल है तो वहाँ पे तीन हज़ार रुपये तक का कैश प्राइज़ है, और सिल्वर है तो ढाई हज़ार तक है, और ब्रॉन्ज है तो दो हज़ार रुपये तक के कैश प्राइज़ है। और टोटल अवार्ड यदि हम इसमें देखें, क्योंकि इसमें योग रत्न करके भी एक हमने एक, एक नई एक शुरुआत करी है, तो कुल मिला के आठ लाख रुपये तक के हम यहाँ पे प्राइज़ और कैश, कैश प्राइज़ और गिफ्ट वाउचर्स यहाँ पे बच्चों को देंगे।
वीआईपी कौन-कौन इसमें है?
सर, इसके अंदर कल हमने हमारे जो उप मुख्यमंत्री जी हैं प्रेमचंद बैरवा जी, उनको निमंत्रण दिया है, तो उम्मीद है कि वो आएंगे। जैसा उन्होंने हमारे को पॉजिटिव रिस्पांस किया तो वो हमारी तरफ से आएंगे, उन्होंने जो बोला है। बाकी और भी बहुत सारे हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, रवि प्रकाश मेहरा जी यहाँ पे होंगे, सुबीर सर से भी हमारी बात हुई है, वो भी आएंगे। तो इस तरीके से काफ़ी जने यहाँ पे आने वाले हैं।
तो आपने जिस प्रकार से सुना, 8वीं योगा लीग में कई प्रकार के कॉम्पिटिशन होंगे, बिगनर को भी यहाँ पर उत्साहित किया जाएगा, कैश प्राइज़ भी यहाँ पर रखे गए हैं। सर, योगा एक तरीके से हमारी लाइफ स्टाइल को सुधारने का भी माध्यम है और कई प्रकार की बीमारियों में भी योगा काम आता है, तो क्या इस प्रकार के योग भी इसमें देखने को मिलेंगे?
नहीं, बिल्कुल देखने को मिलेंगे और बिल्कुल देखने को मिलेंगे। और योग तो एक साधना है और जीवन का प्रारूप है योग, और बिना योग के तो कुछ नहीं। इंसान पैदा योग में होता है, मरता योग में, बीच में करना गड़बड़ कर दिया तो ये सारी बीमारियों का कारण उसी से बना हुआ है। अगर योग में रहे और स्वास्थ्य तरीके से आराम से जीवन जीवन जी सकता है अपना पूरा।
जिसमें अभी आपने बताया कि इसमें करीब 500 के आसपास रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन भी होंगे,
हाँ, नेक्स्ट ईयर लगभग आठ साढ़े आठ सौ रजिस्ट्रेशन थे, इस बार बारह सौ होने की पूरी उम्मीद है हमारी।
तो ये ओपन फॉर ऑल है।
अच्छे से ओपन फॉर ऑल है। हमने दस साल पहले इसको स्टार्ट किया था और लगभग हम कुछ इंस्टीट्यूट्स मिलके इसमें किया था और कुछ इसमें फाउंडेशंस लगाई थी। अब ऐसा कुछ नहीं है, टोटल ओवरऑल ऑल कोई भी आके इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। थोड़ी सी फॉर्मेलिटीज़ हैं वो पूरी कर दे अपनी।
तो आपने देखा कि ओपन फॉर ऑल है, करीब 500 के आसपास रजिस्ट्रेशन इसमें हो चुके हैं, ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन भी होंगे। और पिछले साल की अगर बात करें तो उन्होंने बताया करीब 800-900 लोगों ने इसमें भाग लिया था और अभी भी संख्या लगभग इतनी है, इससे और ज़्यादा होने की उम्मीद है। हम लगातार देख रहे हैं कि यंगस्टर में भी अब योगा का, क्योंकि अब सब योग को योगा बोलने लग गए हैं तो काफ़ी क्रेज़ है। तो क्या लगता है आप, आप भी एक यंगस्टर हैं तो नौजवान लोगों के, युवक युवतियों के जुड़ने की कितनी आपको लगता है संभावना है?
जी, मैं भी नेशनल प्लेयर रह चुका हूँ योग में और मेरा अभी मानना है, मैं खुद कोच हूँ, अकेडमी चलाता हूँ, जितने भी यंगस्टर है इस गेम के प्रति उनका रुझान अच्छा है, क्योंकि बाकी गेम में बहुत ज़्यादा इक्विपमेंट का खर्चा होता है, जो भी हो साइकिलिंग हो, क्रिकेट हो, इसमें अपने कोई इक्विपमेंट नहीं है। एक मैट है, योगा मैट, वो मात्र तीन सौ चार सौ रुपये का आती है। और इसको अति, इसको इस गेम को अति खेलने पर कभी स्वास्थ्य नुकसान नहीं होगा, स्वास्थ्य उत्तम ही होता जाएगा। बाकी गेमों में अति लीन होने पर कुछ ना कुछ स्वास्थ्य हानिकारक भी होती है घटनाएँ, पर इसमें नहीं है। और जाहिर है आने वाले समय में ओलंपिक में 2036 में आ जाएंगे, जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपील की है।
बिल्कुल, मैं, मैं बीच में आपको टोकना चाहूँगा, मेरा अगला सवाल भी यही था। जिस हिसाब से भारत में क्रिकेट के प्रति एक जुनून है, आप देख सकते हैं क्रिकेट के लगभग हर प्रारूप में, और उस गेम की तरफ आकर्षित होने का एक मुख्य कारण पैसा भी है। तो ओलंपिक में तो हम ज़रूर, हम भी चाहते हैं, जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी ने ये आह्वान भी किया है कि योग को हम ओलंपिक में देखें, लेकिन इसको एक तरीके से जैसे क्रिकेट है, कबड्डी जैसे प्रो कबड्डी हो गया है, फुटबॉल हो गया, कई अन्य गेम है जो अब प्राइवेटाइजेशन की तरफ आ चुके हैं, उनमें भी अब खिलाड़ियों को अब पैसा उसमें मिलने लगा है, क्योंकि हर परिवार की इच्छा होती है कि अगर हमारा बेटा किसी स्पोर्ट्स को अगर कैरियर बनाए तो उसका भविष्य भी सुरक्षित हो। तो ऐसी कुछ आ, आपकी प्लानिंग है आगे जाके कि योग में भी इस तरीके का कुछ देखने को मिले?
जी जी, इसी प्लान के तहत अपने जयपुर योगा लीग आयोजित की जा रही है कि फेडरेशन में और बाकी जो ऑल इंडिया टूर्नामेंट्स होते हैं उनमें कोई प्राइज़ मनी नहीं है, इसलिए हमारी पहली पहल है कि इसके अंदर हमने प्राइज़ मनी रखी है, तो बच्चे के उत्कृष्ट परिणाम आने के लिए और उत्कृष्ट बनने के लिए उसका रुझान रहेगा, क्योंकि प्राइस प्राइज़ मनी जीतने के लिए उनका रुझान रहता है कि भाई मैं उत्कृष्ट आऊँ तो प्राइज़ मनी मिलेगी। तो ये पहली हमने पहल की है और आगे भी ऐसा होता रहेगा। हमने किया है तो आगे गवर्नमेंट भी हमारा साथ देगी। गवर्नमेंट जॉब तो मिल रही है नेशनल प्लेयर को, उसके बाद में धीरे धीरे प्राइज़ मनी भी मिलनी शुरू हो जाएगी।
अगर आपसे एक छोटा सा सवाल और मैं जानना चाहूँगा, अगर कैरियर के रूप में अगर योग को देखें तो कितनी संभावनाएं हैं कैरियर वाइज?
कैरियर में योगा के अंदर योगा स्पोर्ट्स के बाद में स्पोर्ट्स एकेडमी में कैरियर है और एनआईएस का नेशनल प्लेयर जो होते हैं वो एनआईएस का वन ईयर का योगा स्पोर्ट्स में डिप्लोमा होता है, पटियाला सेंटर करवा रहा है, वहाँ से आप नेशनल कोच बनते हो और हर राज्य के अंदर नेशनल कोच की विज्ञप्ति निकलती है। उसके अलावा योगा में एमएससी करने के बाद व्याख्याता की पोस्ट निकलती है और जितने भी चिकित्सा सेंटर है उसके अंदर भी एक एक योगा ट्रेनर गवर्नमेंट ने अभी कॉन्ट्रेक्चुअल लगाया है और उम्मीद है आने वाले टाइम में उनको परमानेंट कर दिया जाएगा।
तो आपने देखा कि योग करने से ना सिर्फ हमारा शरीर निरोग रहता है, बल्कि आगे आने वाले समय पे, जैसा कि इन तमाम लोगों ने बताया कि एक कैरियर के रूप में भी हम योगा को अप, अपना सकते हैं। और इनकी भी अपील है और हमारी भी यही अपील है कि इस कंपटीशन के अंदर जो ये लीग हो रही है 8वीं जयपुर योगा लीग, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पधारें, योग करें और निरोग रहें। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।